Good morning students, welcome in online English class for class 5th. Today we start English reader, lesson 12, Dream a While with Me. This beautiful poem is composed by Catherine Martin, a famous English poet. In this poem, the poet proves that all dreams are not bad. Let's read and enjoy the poem. Students, ये एक poem है जिसका नाम है Dream a While with Me. जिससे लिखा है Catherine Martin ने. इस बहुत ही सुन्दर poem में, poet ये कहना चाते हैं, कि हम जो भी सपने देखते हैं, हमेशा वो बुरे सपने नहीं होते हैं. आईए इस poem को पढ़ते हैं. I dream of rainbows, bright in the sky, I dream of lighting, together we cry. First line में poet कहते हैं, कि जब वे rainbow, यानि कि इंद्रधनुश, इंद्रधनुश को अपने सपनों में देखते हैं, तो वो क्या देखते हैं कि आसमान में इंद्रधनुश जो है, बहुत ही जादा चमक रहा है. लेकिन जैसे ही वो देखते हैं कि आसमान में बिजली कड़क रही है, बिजली चमक रही है, तो वे रोने लगते हैं. I dream of flowers, I feel such delight, I dream of spiders and I scream with fright. फिर पोएट कहते हैं सेकेंड लाइन में, जब वे अपने सपनों में सुन्दर खूपसूरत भूलो को देखते हैं, तो वे भी भूलो के जैसे खिल जाते हैं, बहुत खुश होते हैं. लेकिन जब वे अपने सपनों में spiders, यानि मकडी को देखते हैं, तो वे बहुत ज़ादा डर जाते हैं और डर के कापने लगते हैं. I dream of fish, swimming in the sea, I dream of sharks coming after me. थर्ड लाइन में पोएट कहते हैं, कि जब वे सपनों में अपने fish को, यानि मशली को देखते हैं, तो वे क्या देखते हैं कि sea में, समुदर में मशली तेहर रही है, लेकिन जैसे ही वे सपने में उसी समुदर में shark को देखते हैं, और वो क्या देखते हैं कि समुदर में वो तेहर रहे हैं fish के साथ, मशली के साथ, और जो shark है वे उनका पीछा कर रही है. I dream of lambs frolicking around, I dream of wolves hunting with no sound. इस स्टेजाब में poet कहते हैं कि वे भेड के बच्चों को यानि lamb को उपने सपनों में देखते हैं, तो वो क्या देखते हैं कि वे उनके साथ बहुत खुशी के से खेल रहे हैं. तब ये वो एक बुरे सपनों में क्या देखते हैं कि वूल्स है वो जो है बिना किसी आवाज के उन भेडों का शिकार करने आ रहे हैं. I dream of children, several of them hours, I dream of them waking, being up for hours. इस स्टेंजा में पोएट कहते हैं कि जब अपने सपनों में बच्चों को देखते हैं, तो वो क्या देखते हैं, उन में से बहुत से जो बच्चे हैं, उन में से ही हम सब में से ही एक हैं. लेकिन जब वो एक बुरा सपना देखते हैं तो इसमें क्या देखते हैं कि वो देख रहे हैं कि वो जो बच्चे हैं वो बहुती घंटों से जगे हुए हैं वो सोए नहीं है Stay with me forever and together we will cope because when I dream of you I dream of hope फिर इस स्टेंजा में पुएट कहते हैं कि तुम सब जो है मेरे साथ रहो हम सब को साथ रहना चाहिए और जो भी मुश्किलें हमारे जिंदगी में आएंगी जो भी प्रॉब्लम समाई जिंदगी में आएंगी उसका हम मिलकर सामना करेंगे और अपनी हर समस्या का समधान हम म मिलकर करेंगे और क्योंकि मैं ये सपना देखता हूँ कि हमें कभी भी निराश नहीं होना चाहिए और हमेशा आशावादी रहना चाहिए और समस्या का सामना जो है हमें बहुती समस्दारी से और सापधानी से करना चाहिए इस लास टेंजा में पोईट कहते हैं कि तुम सब को मिलकर मेरे साथ एक बार जरूर कोई सपना देखना चाहिए क्योंकि मेरा ये मानना है पोएट का ये मानना है कि सभी सपने जो होते हैं वे बुरे नहीं होते हैं सपने अच्छे भी होते हैं इसलिए आओ और हम सब को मिलकर कोई अच्छा सपना देखना चाहिए और बुरे सपने से डरना नहीं चाहिए That's all for today Students, this is a very beautiful poem Keep learning Thank you